Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं doctrine of waiver के बारे में। ये doctrine समझने से पहले मैं आपसे एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपके घर आए हैं रिलेटिव्स और जाते जाते उन्होंने आपकी हथेली पे रखे हैं कुछ करारे करारे नोट्स, और उनके जाने के बाद जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ आपके पेरेंट्स ने वो नोट्स आपसे छीन के अपनी पॉकेट में डाल लिए? मेरे साथ तो ये बहुत बार हुआ है and I am pretty sure आपके साथ भी हुआ ही होगा। अगर ऐसा है तो ये doctrine तो आपको समझनी बनती ही है। सी, ये doctrine है हमारे राइट्स के बारे में। इस नेशन में रहने के बदले जो हमें राइट्स मिलते हैं या ह्यूमन बीइंग्स होने की वजह से हमें जो राइट्स मिलते हैं उनके बारे में है ये doctrine. वेवर का मतलब होता है छोड़ना, त्याग देना। तो ये doctrine हमारे राइट्स को त्यागने के बारे में है। इनका मानना है कि कोई भी इंसान अपना बेस्ट जज होता है, वो खुद से डिसाइड कर सकता है कि उसे जो राइट्स मिले हैं क्या वो उन्हें रखना चाहता है या फिर छोड़ना चाहता है। कोई भी इंसान उसे मजबूर नहीं कर सकता है ऐसा करने के लिए। मतलब पेरेंट्स तो हमारी ये बात समझते नहीं है, उनको तो ऐसा लगता है कि बच्चे के हाथ में कुछ पैसे आए हैं तो लपेट लो वो अपने हाथ में। लेकिन ये doctrine Law में ऐसा बोलता है कि भैया घर में तुम्हारे साथ जो मर्जी होता हो, लेकिन देश में तुम्हारे साथ ऐसा नहीं होगा। अगर तुम्हारे कुछ राइट्स बनते हैं तो तुम्हारे पास वो पावर है कि तुम डिसाइड करो वो राइट्स तुम्हें रखने हैं या फिर छोड़ने हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, The doctrine of waiver of rights is based on the premise that a person is his best judge and he has the liberty to waive the enjoyment of such rights as are conferred on him by the state. मतलब इंसान चाहे तो अपने राइट्स को छोड़ सकता है, उसको इस चीज़ के लिए किसी की परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है। चाहे तो एंजॉय करे, चाहे तो छोड़ दे, कोई दिक्कत नहीं है। However, the person must have the knowledge of his rights and that the waiver should be voluntary. इसके बारे में अभी हम बात करेंगे अगली स्लाइड में। It says, waiving a right means that a person can no longer claim that right. मतलब एक बार अगर किसी इंसान ने डिसाइड कर लिया कि मुझे अपने राइट को वेव ऑफ करना है, छोड़ना है, तो वो बाद में उसे क्लेम नहीं कर सकता कि भैया पहले तो तुमने पेरेंट्स को बोल दिया हाँ जी ये पैसे आप रख लीजिए, और रात को जब तुम सोए सुबह उठ के you were like नहीं यार मुझे तो पैसे वापस चाहिए, और तुम अपने पेरेंट्स के पास वापस गए कि नहीं मुझे वो रात वाले पैसे वापस करो। फिर नहीं देने वाले पेरेंट्स तुम्हें तुम्हारे पैसे वापस। एक बार उनकी पॉकेट में पहुंच गए तो मतलब निकल लिए वो तुम्हारे हाथ से।
तो सिंपल सी बात है, एक बार अगर तुम अपने राइट को वेव ऑफ करोगे अपनी खुद की मर्जी से तुम कर सकते हो, लेकिन उसके बाद तुम क्लेम नहीं कर सकते उस राइट को दोबारा से। अब इस doctrine के अकॉर्डिंग दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। पहली कि person should have knowledge about his right. सबसे पहले तो ये बात बनती है कि भैया एक इंसान को पहले पता तो होना चाहिए कि उसका कोई राइट बनता है। फॉर एग्जाम्पल, आपके रिलेटिव्स ने डायरेक्टली पैसे आपको देने की बजाय आपके पेरेंट्स को दे दिए, ये बोलते हुए कि बच्चों को कुछ चॉकलेट वगैरह दिला देना। अब भाई पेरेंट्स ने अपनी जेब में रख लिए और आपको पता ही नहीं लगा कि आपको ऐसे कुछ पैसे मिले थे, तो ये तो गलत बात हो जाएगी ना। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि आपका कुछ राइट बनता है, रिलेटिव्स आपके नाम पे कुछ पैसे दे के गए हैं। दूसरा पॉइंट है कि he should express his intention through express और implied way and it should be voluntary also. मतलब जो भी इंसान अपना राइट त्याग रहा है उसने ये चीज़ वॉलंटरी तरीके से की हो, ना कि ज़बरदस्ती किसी ने करवाई हो। जैसे अगर हमें रिलेटिव से पैसे मिले हैं और हमारे पेरेंट्स वो पैसे हमसे लेना चाहते हैं तो हम वॉलंटरी उन्हें वो पैसे दें, मतलब हम एक्सप्रेस्ड वे में या फिर इम्प्लाइड वे में ऐसा शो करें कि हाँ पेरेंट्स आप हमारे पैसे रख सकते हैं। ये ना हो कि तुम्हारे पॉकेट में पैसे थे और मम्मी ने ज़बरदस्ती निकाल लिए और बोला कि भैया बेटा तो देना चाहता था ये पैसे मुझे, नहीं, वो फिर वॉलंटरी नहीं कहलाया जाएगा और वहाँ पे ये doctrine एप्लीकेबल भी नहीं होगी। सो, कोई भी इंसान अगर अपने राइट्स को त्याग रहा है तो ये दो कंडीशंस फुलफिल होना ज़रूरी है, तभी ये doctrine एप्लीकेबल मानी जाती है। अब आती है इस doctrine की सबसे इंपॉर्टेंट लाइन जो कि है ये, in India constitutional fundamental rights can not be waived off. बहुत बार सुप्रीम कोर्ट में ऐसा क्वेश्चन उठाया गया कि जैसे बाकी राइट्स हम वेव ऑफ कर सकते हैं, क्या हम फंडामेंटल राइट भी वेव ऑफ कर सकते हैं? मतलब कोई इंसान अगर सोचे कि कॉन्स्टिट्यूशन के चलते हुए उसे जो फंडामेंटल राइट्स मिले हुए हैं वो वो छोड़ दे, तो क्या ये पॉसिबल है? तो इसका आंसर है नो, ये पॉसिबल नहीं है। आप अपने बाकी सारे राइट्स छोड़ सकते हैं, but when it comes to fundamental rights तो एक इंसान के पास परमिशन नहीं है अपने फंडामेंटल राइट्स छोड़ने की। सो, अगर इस doctrine को सम अप करूं तो सिर्फ यही बोला जा सकता है कि एक इंसान अपना बेस्ट जज है जिसके पास वो अधिकार है कि वो अपने राइट्स को वेव ऑफ कर सकता है, छोड़ सकता है। बट एक बार अगर उसने ये अधिकार इस्तेमाल कर लिया, उसके बाद दोबारा वो अपने उस राइट को क्लेम नहीं कर पाएगा। और ये जो राइट्स के बारे में बात हो रही है उसमें फंडामेंटल राइट्स इंक्लूडेड नहीं है।
That's it. Doctrine of waiver में बस इतना ही था। अगर आपको कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड इसी के साथ अगर अभी तक आपने हमारी डॉक्ट्राइंस वाली प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो फट से जाके देखिए, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ आप हमें रेकमेंड कर सकते हैं कि हम अपनी नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे बनाएं। एंड, एंड लास्टली अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, किस चीज़ का वेट कर रहे हो। That's it, thank you so much for watching this video.